नमस्कार, सभीको गुड़ बॉर्णिंग, मसूपकरन साहेक आचारिय EFM आज हम विकॉम पाट पर्थम वर्ष के विद्यारतियों के लिए EFM पेपर पर्थम व्यवसाइक अर्शास्तर बिजनेस एकोनोमिक्स में यूनिट संख्या 3rd में आज हमन अध्यन करेंगे मांग विशलेशन, डिमांड अनलेसिस मांग विशलेशन के बारे में हम आज चर्चा करेंगे जैसा की आपने पूर्ग की कलास में या 12th में बिजनेस एकोनोमिक्स में डिमांड अनलेसिस का चेप्टर भी पड़ा है इसी करम में हम आगे इसको विस्तार से समचित में डिमांड अनलेसिस से संबंदित कुछ महत्तोपूर्ण कंटेंट या महत्तोपूर्ण topics के अंतरकित आने वाले बिंदों के बारे में चर्चा करेंगे जिससे आगे इन से संबंदित बढ़ने वाला परसन आप आसानी से समझ सकेंगे और आसानी से कर सकेंगे तो आज के इस वियाख्यान में हम basic जो concept है मांग क्या है उसके बारे में हम आज अर्चा करेंगे जैसा कि आप जानते हो demand मांग किसी वस्तु की परभावपूर इच्छा ओना मांग कहलाती है किसी भी वस्तु की परभावपूर इच्छा तब परकट होती है जब उसमें या फिर मांग तब परकट होती है जब उसमें निम्न लिखी तत्तों का समावेश हो पर्थम किसी व्यक्ति विशेश के दुआरा उस वस्तु की परभावपूर इच्छा होनी चीए दूसरा उप्यूक्ति इस्थान होना चीए समय होना चीए और पर्तिफल के मुले में या पर्तिफल में मुले होना चीए तब ही वह मांग परभावित होती है जैसा कि एक उधान के रूप से हम समझें कि माना कि हमें मार्केट से या फिर अपने मन में ऐसा विचार आया कि बाजार से हमें कार खरीदनी है तो ये आपकी परवावपून इच्छा हो गई कि हमें कार खरीदनी है परंतु कार खरीदने के लिए अपने को कहा जाना होगा बाजार में या फिर उस एजेंसी में तो वो क्या हो गया इस्थान हो गया तो दूसरे अलिमेंट्स क्या है अपने सामने इस्थान तीसरा समय किस टाइम पे जाके खरीदनी है तो वो एक क्या हो गया अपना समय हो गया और चोथे की हम बात करें कितने पर्तिफल या कितने मुले उसकार का होगा तो वो अपनी क्या हो जाएगी मांग परभावित हो जाएगी अगर यह चारू एलिमेंट्स तत्तों इसमें समलित हो जाएगे तो वहाँ पर मांग परभावित हो जाएगी तो मैंने आपको बताया मांग विशलेशन में मांग किसे कहते हैं किसी वस्तू की परभाव पून इच्छा मांग कहनाती है मांग के तत्तों कौन कौन से हैं एलिमेंट्स ओफ डिमांड के मांग के तत्तों या मांग की विशलेशन में करेक्टरेटिस ओफ डिमांड या आपको बैसिक जानकारी दे रहे हैं जिससे आपको एक मांग का नियम जो एक्जाम की दिश्टी में बहुत उपी होगी है वो आपके विश्व धालियों की परिक्षाओं में वो परसन पूछा जाता है तो आपको इजीवे में समझ में भी आ जाएगा तो मांग की विशेश्टाओं में पर्थम तो होगी मांग एक परभाव पूर इच्छा है एक मांग कब होगी एलिमेंट्स में मांग का संबंद बुल्ले से होता है जैसा कि मैंने आपको पताया कार के उधान के रूप में क्यूंकि जब हम कार की इच्छा कर लेंगे तो मुल्ले होना उसका बहुत जरूरी है तो मांग का संबंद मुल्ले से होता है तीसरी इसकी element सत्थों कि हम बात करें तो मांग में एक निर्धारित समय आइस्थान होना बहुत जरूरी है समय इस्थान की हम बात करें तो बाजार तो इस परकार मांग अपनी तभी प्रभावित होगी जब इसमें तीन तत्वें शमलित होगी तो मांग अलग होती है आवशक्ताएं अलग होती है इच्छा अलग होती है तो इस परकार आप समझगे होंगे कि मांग आवशक्ता और इच्छा होगी तो इसमें दो सामिलने होंगे मुले और इस्थान की वे आप इच्छा ही आपकी ये वस्तू करेने की इच्छा है और आवशक्ता आवशक्ता आपकी देखी जाएगी कि उसमें मुले और इस्थान और परभावपून इच्छा को समलिते किया जाता है तो ये तो मांग के ऐलिमेंट्स या मांग की विशेशताइं होगी अब हम बात करें मांग कितने परकार की होती है मुले मांग, आए मांग और तिर्ची मांग, मांग तीन परकार की होती है अब हम इसी करम में बात करें कि मांग रेखा या मांग तालिका क्या है आप आगे मांग के नियम में अपन अधिन करेंगे मांग रेखा, डिमांड या मांग तालिका मांग तालिका से डिमांड टेबल मांग तालिका को दो भागों में बाटा गया है किते भागों में? दो भागों में वेक्तिगत मांग तालिका दूसरी बाजार मांगता लेगा इंडिजोल डिमांटेबल और मार्केट डिमांटेबल मांग तालिका मांग किसे हम कहेंगे ये चीज तो हमने समझ ली तो पन तू देखो कोई भी वस्तू अपन करेंगे तो इसमें आपको दो चीजे दियान रखनी है एक तो वस्तू का मुले और उसकी मांगीगी मात्रा वो ये अपनी क्या कहलाएगी, क्या कहलाएगी, मांग रेखा कहलाएगी कैसे, अन्ने बाते हैं अपने को यहां पर इसमें समान रखनी है अन्ने बाते समान रहने पर, अगर किसी, अन्ने बाते समान रहने पर मुल्ले वे मांगीगी मात्रा में वीपरित संबंद होता है वहाँ पर अपनी मांग रिखा बनती है कैसे? मुल्ले वे मात्रा मांगीगी मात्रा मैंने आपको बताया मुल्ले एवं मांगीगी मात्रा के मद्दे क्या होता है? वीपरित संबंद होता है कैसे अगर किसी वस्तु का मुल्ले बढ़ता है तो उसकी मांगीगी मात्रा क्या होगी कम हो जाएगी अगर किसी वस्तु का मुल्ले गढ़ता है तो उसकी मांगीगी मात्रा में क्या होगी वर्दी होगी यही क्या है मांग का नियम है मांग का नियम है मैं ने आपको वताया अन्य बाते समान क्या रहेंगी रूची आदत फेशन इस चीज़ को आपको क्या रखना है स्थिर रखना है अगर आप इस चीज़ को इस्थिर रखेंगे तभी मांग का नियम किरियासिल होगा मांग का नियम लागू होगा अगर आपकी रूची आदत फैसन में परिवर्तन नहीं है तो मांग का नियम लागू नहीं होगा तो इस परकार अब हम में टॉपिक पे बात करें कि मांग का नियम या मांग रेखा तो मांग वैं मांगीगी मात्रा या किसी वस्तू की मुल्ले वैं उसकी मांगीगी मात्रा के मद्दे क्या हो वी परीत संबंद हो वो क्या कहलाएगी मांग रेखा या मांग का नियम कहलाता ह अब इसे हम तालिका के मादम से हम देखिए व्यक्तिगत मांग तालिका किसे कहते व्यक्तिगत मांग तालिका वह तालिका है जिसमें पराइस और उसकी मांगीगी मात्रा के मद्दे क्या हो वीपरी तसम्मंद हो एक व्यक्तिगत तालिका के रूप में उसको परदेशित करें उसे हम व्यक्तिगत मांग तालिका कहते हैं दूसरी आती हैं पर बाजार मांग तालिका बाजार मांग तालिका वह तालिका है जिसमें विक्तिगत मांग तालिकाओं का योग बाजार मांग तालिका कहलाती है विक्तिगत मांग तालिकाओं का योग कैलाएगी बाजार मांग तालिका कहलाएगी तो हम इसको एक उधारन के माद्यम से अपन अध्यन करेंगे जिससे आपको ये अच्छे से समझ भी आ जाएगा कि व्यक्तिकत और बाजार मांग तालिका में क्या अंतर है व्यक्तिकत मांग तालिका की हम टेबूल की बात करें तो मैंने आपको क्या बताया मुल्ले वै मांगी की मात्रा के मर्दे संब्द यहाँ पर अपना मुल्ले है यहाँ पर मांगी की मात्रा है मुल्ले कोई भी वस्तुका मानते हैं यहाँ पर माना तीन रुपे है और मांगी की मात्रा क्या हो गई पांच मुल्ले यहाँ पर अगर कम हो जाता है या मुल्ले फट़ता है तो इसका विपनी समूदत ना तो मुल्ले कम करेंगे इसको तो मुल्ले दो रपे करेंगे तो मातरा क्या हो जाएगी बड़ जाएगी अगर मुल्ले मार्केट में और भी कम हो जाता है वस्तूगा एक रिपए हो जाता हो तो उसकी क्वाइनटीटी क्या हो जाएगी बड़ जाएगी यह हरी जीवन में आपको लागू है कोई भी चीज आप मार्केट से क्रैकरने जाओगे और वो आपको सस्ते बाव में मिलती है सस्ते मिलती है तो उसको आप ज़्यादा करे करोगी और अगर सस्ती नहीं मिलती है तो आप क्या क्या करोगे नहीं खरीदोगी उसको यह उसकी क्वाइन्टिटी कम खरीदोगी तो यही इस पे लागू होता है तो इसको हम एक टेबूल के माद्यम से पढ़ें देखें तो व्यक्तिकत मांग तालिका का करव किस परकार से मनेगा ये तो अपनी क्या हो गया मुल्ले वा मात्रा के रूप में हम इसको एक ग्राफ के माद्यम से टेबूल के माद्यम से हम पढ़ें तो ये तो वस्तू का मुल्ले हो गया और ये वस्तू क्या होगी? quantity होगी मुल्ले आपर क्या हो रहा है? एक रुपे, दो रुपे, तीन रुपे ये quantity एक, दो, तीन, चार, पांट, सह, साथ, आठ, नो, दस तो यहाँ पर एक एक, दो, तीन एक, दो, तीन, चार, पांट, सह, साथ, आठ, आठ, नो एक रुपे में किती quantity खरी दी हमने? एक रुपे के अंदर पांच दो रुपे में? साथ ये दो रुपे में साथ quantity आजाए कि लगए होगी है आपर एक रुपे में आठ, तो इस पर गार पांच रुपे की मानगे चलें, पांच रुपे में किती quantity है, एक रुपे में तीन पांच में तीन आगई, दो रुपे में साथ आगई दो रुपे के अंदर साथ और एक रुपे के अंदर आठ तो ये पनी इस परकार से मांग रेखा मन गई डिमांड कर वे इसे हम मांग रेखा भी कहते ही मुल्ले वे मात्रा में वीपरित संबंद को दर साती है मांग तालिका व्यक्तिकत मांग तालिका कहलाती है अब हम बात करें बाजार मांग तालिका की व्यक्तिकत मांग तालिकाओं का योग बाजार मांग तालिका कहलाती है जैसे हम बात करें क्वांटिटी है कोई वस्तू का मुल्ले है मांगे चलते हैं ये अपना वस्तू का क्या है मुल्ले विविन मार्केट के इंतरकत जो भी है संत्रों की मांग है डिमांड है आपर X, market, Y market और Z market और यहां पर क्या जाएगा टोटल योग मुल्ले ले लेते हैं कोई भी 10 रुपे 8 रुपे, 6 रुपे, 4 रुपे 2 रुपे इसी करम में 10 रुपे में एक market के अंदर या एक व्यक्तिक अंदर गत quantity खरी जाती है 5, 8 रुपे में बढ़ेगी 6, 7, 8 और 9 यहां पर देखो मुल्ले कम हो रहा है quantity भी बढ़ दी है मुल्ले अगर जादा है तो quantity अपनी कम है तो इस प्रकार Y की देख लेंगे यहां पर 4, यहां पर 5 6, 7, 8 6, 7, 8 इसी प्रकार Z की 6, 7, 8 और यह 9 और यह 10 अब इनको तीनों को जोड़ देंगे मैंने जैसे आपको बताया विक्तिगत मांग तालिकाओं का योग ही बाजार मांग तालिका होती है 6, 4, 10, 15 7, 5, 12 12, 18 7, 6 13 13, 18 20 24 27 अब इसको हम भी एक टेबूल के माद्यम से कर सकते हैं तो इसका करव भी हमें इस परकार से प्राप्त होगा यह मुल्ले आजाएगी अपनी यह क्वांटिटी आजाएगी इस परकार से बनागे देख लो मुल्ले के इंतरगत 10 रुपे के इंतरगत 15 क्वांटिटी आ रही है 10 रुपे में इसे यहाँ पर आजाएगा यहाँ पर बात 5 10 2, 2 खागे अपने लो 2, 4, 6, 8, 10, 15 और यह मुल्ले आजाएगा यहाँ पर मुल्ले तो यह अपनी क्या हो आगई बाजार मांगता लिका आगई तो हम इसको एक रेखा के रूप में भी परदशित कर सकते हैं तो इसे हम मांग रेखा भी कहते हैं तो इस परकार हम नेक्स्ट वीडियो में हम तर्शा करेंगे मांग का नियम क्या है मांग के नियम के लागू होने के कारण कौन-कौन से है और मांग के नियम के अपवाद कौन से है भहती बहुत अन्यवाद थैंक्यू very much